महिलाओं को बीमार बनाते हैं घर के ये आठ वास्तुदोष, जानिए कैसे। किसी भी घर की खुशियां को बढ़ाने या फिर कहें उन्हें कायम रखने में महिलाओं की अहम भूमिका होती है। छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जरूरतों का ख्याल रखने वाली महिला सदस्य यदि बीमार हो जाए तो जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। किसी भी घर की महिला सदस्य का स्वास्थ्य पूरे घर के सदस्यों को प्रभावित करता है। यदि घर की महिला सदस्य की तबीयत बार बार खराब होती है या फिर इलाज के बाद भी खास आराम नहीं मिल रहा है तो आपको नीचे दिए गए वास्तुदोष की पहचान करके उसे तुरंत दूर करना चाहिए। एक, वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई घर में इस्तेमाल होने वाला गैस चूल्हा या स्टोव का मुंह अगर उत्तर दिशा में होगा तो वहां कार्य करने वाली महिला बार बार बीमार पड़ती रहेगी। गैस स्टोव का मुंह पूर्व दिशा में होना लाभकारी होता है। किचन के चूल्हे पर खाना बनाते समय घर की महिला का मुंह भूलकर भी दक्षिण दिशा की तरफ नहीं होना चाहिए। ऐसी सूरत में अक्सर उसे कमर दर्द, पीठ दर्द, सर्वाइकल, जोड़ों का दर्द जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। पश्चिम दिशा में मुख करके खाना बनाने से आंख, नाक, कान एवं गले संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए इस दिशा में खाना बनाने से बचना चाहिए। दो, यदि आपके घर की ईशान यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में टॉयलेट या फिर सीढ़ियां बनी हुई हैं तो आपके घर की मुख्य महिला ही नहीं बल्कि अन्य सदस्यों को भी मानसिक तनाव या मस्तिष्क से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। यदि घर का ईशान कोना ऊंचा हो और बाकी सभी दिशाएं उससे नीची हों तो घर की महिला सदस्य को गंभीर बीमारी होने की आशंका बनी रहती है। ईशान कोण में बना शौचालय बहुत बड़ा वास्तुदोष माना जाता है। देवस्थान पर बना टॉयलेट घर की महिलाओं को न सिर्फ बीमार बनाता है बल्कि संतान सुख से भी वंचित कर देता है। तीन, घर की उत्तर एवं उत्तर पूर्व दिशा का बंद होना और दक्षिण और दक्षिण पश्चिम दिशा का खुला होना भी एक गंभीर वास्तुदोष माना जाता है। ऐसा होने पर घर के भीतर बीमारी और खर्च दोनों ही अत्यधिक बढ़ जाते हैं। यदि आपके घर की दक्षिण दिशा में वास्तु दोष है तो इससे महिलाओं को थकान और स्ट्रेस की समस्या पैदा हो सकती है। चार, वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर दिशा की तरफ सिर करके सोने से माइग्रेन, साइनस और सिर दर्द रहने की बीमारियां हो सकती हैं। इसके अलावा यदि आपके बेडरूम में बेड के सामने शीशा है तो इसे तुरंत हटा लें। वास्तुशास्त्र के अनुसार बेड के सामने शीशा होने से सोते समय हमारी छवि शीशे में नजर आने से व्यक्ति धीरे धीरे बीमार पड़ने लगता है।
पाँच, किसी भी घर के दक्षिण नैऋत्य भाग में मार्ग प्रहार को शुभ नहीं माना जाता है। ऐसा वास्तु दोष घर की महिलाओं में अवसाद पैदा करता है। कई बार ऐसी महिलाएं आत्महत्या तक कर लेती हैं। दक्षिण नैऋत्य भाग के बड़े होने पर महिलाओं को बड़ी और पीड़ादायक बीमारी की आशंका बनी रहती है। छह, रसोई में यदि शीशा लगा हुआ हो तो ये भी अशुभ होता है। इससे महिला को सिर, कमर, पेट संबंधी रोग होते रहते हैं। रसोई घर में लगा शीशा घर में कलह भी पैदा करता है। घर की सुख शांति बनी रहे, इसके लिए रसोई घर में कभी मंदिर नहीं बनवाना चाहिए। सात, कभी भूलकर भी घर की दक्षिण दिशा में भूमिगत जलस्रोत जैसे कि बोरिंग आदि न कराएं। ऐसा वास्तुदोष घर की महिलाओं की सेहत पर अत्यधिक बुरा प्रभाव डालता है। आठ, कहीं आपके घर में आगे की दीवार टूटी फूटी तो नहीं है या उसमें कोई दरार, प्लास्टर उखड़ा हो, ये एक वास्तु दोष है जिसे फौरन ठीक करना आवश्यक है। इसके चलते घर की मालकिन का स्वास्थ्य खराब रहेगा, वो मानसिक अशांति घिरी रहेगी, जिससे घर में सभी अप्रसन्न और उदास रहेंगे। नौ, यदि आपके घर का नैऋत्य कोण व दक्षिण नैऋत्य नीचा हो, कमरों के ठीक नीचे अंडरग्राउंड पानी का टैंक, कुआं, बोरवेल या सेप्टिक टैंक होता है तो घर की महिलाएं न सिर्फ बीमार रहती हैं बल्कि उन्हें मृत्यु भय भी रहता है। दस, यदि पति पत्नी का शयन कक्ष उत्तर पूर्व में है तो ये सही नहीं है। ये दोष भी संतान उत्पत्ति में बाधा है। बेहतर होगा कि घर के मालिक का शयन कक्ष उत्तर पश्चिम दिशा में हो। यदि आप सभी को हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।